Hello friends, I am Ujjwal Kumar from IIT Patna and I welcome you in today's lecture where we are going to talk about solution, suspension and colloidal solution. तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे solution, suspension और colloidal solution के बारे में। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि definition and properties of solution, suspension and colloidal solution, heterogeneous mixture और homogeneous_mixture के डिवीजन के बारे में देखेंगे और solution और suspension और colloidal solution में क्या डिफरेंस है ये इस मॉड्यूल में हम लोग देखेंगे। तो ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि homogeneous_mixture किस, किसको कहते हैं। तो शुगर और वाटर का जो मिक्सचर होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, homogeneous_mixture. और ये बेसिकली एग्जाम्पल है उसका। और सैंड और वाटर का जो एग्जाम्पल था वो क्या था, सस्पे-, suspension है। इसका हमने डे-, डेफिनेशन भी देखा था homogeneous_mixture का और हेट्रोजीनियस मिक्सचर का। तो homogeneous_mixture जो है उसका एक एग्जाम्पल, ब्रॉड एग्जाम्पल जो आता है वो आता है solution का। और जो homogeneous_mixture है उसके अंदर में आते हैं suspension और colloidal solution. तो बेसिकली यहाँ पे जो solution है, जो solution है उसका पार्टिकल साइज जो होता है वो वन नैनोमीटर से क्या होता है, कम। कोलोइडल का पार्टिकल साइज जो होता है वन नैनोमीटर से हंड्रेड नैनोमीटर तक होता है। और जो suspension होता है उसका पार्टिकल साइज हंड्रेड नैनोमीटर से क्या होता है, ज़्यादा। हम लोग आगे देखेंगे कि solution का डेफिनेशन। तो solution का डेफिनेशन बोलते हैं, solution is nothing but a uniform mixture of two और मोर सब्सटेंसेस। दो या दो से अधिक सब्सटेंसेस जब यूनिफॉर्मली मिक्स, मिक्स करते हैं। यूनिफॉर्मली मिक्स करने का क्या मतलब है कि अगर ये आपके पास बीकर है और आप कहीं से भी ले रहे हैं, कहीं से भी ले रहे हैं मतलब कि आप ऊपर से एक टी, टीस्पून लिए, आप इधर से एक टीस्पून लिए, आप इधर से एक टीस्पून लिए, कहीं से भी आप ले रहे हैं तो आपको यूनिफॉर्म मिल रहा है। मतलब कि जो टेस्ट आ रहा है शुगर का वाटर में वो कैसा आएगा, यूनिफॉर्म आएगा। और homogeneous_mixture जो होते हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, solution. तो ये डेफिनेशन हो गया। अब इसका प्रॉपर्टीज हम लोग देखेंगे। तो उससे पहले हम लोग देखते हैं कि सॉल्यूट, सॉल्वेंट और solution ये तीनों किसको कहते हैं, क्योंकि ये बार-बार पूछा जाता है। तो सॉल्वेंट का यहाँ पे डेफिनेशन हमने दिया है, सॉल्यूट का दे दिया है, और solution कैसे सॉल्यूट और सॉल्वेंट से मिलता है ये हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि जैसे कि मेरे पास ये बीकर है, ठीक है। अब बीकर में जो ज़्यादा क्वांटिटी में होगा, जो ज़्यादा क्वांटिटी में होगा उसको हम लोग बोलेंगे सॉल्वेंट। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट।
तो ये 50% से ज़्यादा रहेगा, 50% से ज़्यादा। दूसरा पॉइंट जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि जो सॉल्वेंट है वो सॉल्यूट को क्या करता है, मिक्स करवाता है, अपने अंदर क्या करवाता है, मिक्स करवाता है। और जो स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट रहता है, जिसको जैसे कि फॉर एग्जांपल शुगर, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्यूट। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्यूट। तो ये जो शुगर मिक्स हो रहा है इसके अंदर उसको बोलेंगे सॉल्यूट, और जो मिक्स कर रहा है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट। तो ये डेफिनेशन है यहाँ पे, मैं इसको एक मिनट क्लीन कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने डेफिनेशन दे दिया है ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब यहाँ पे एक इफेक्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं टिंडल इफेक्ट। ये शुरू में मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि मैं जब प्रॉपर्टीज़ बताऊँ तो आप ज़्यादा फंसो नहीं। तो क्या करते हैं कि solution ले लेते हैं, चाहे कोलॉइडल चाहे suspension हो, तीनों का solution, तीनों का जो मिक्सचर है उसको ऐसे ले लेते हैं और सामने उससे क्या पास करवाते हैं, सामने पास करवाते हैं फ्लैश लाइट, बेसिकली टॉर्च का लाइट। और जब ये, ये इसमें जो सॉल्यूट है, इसमें जो सॉल्यूट है उसका साइज क्या है, बहुत कम, छोटा solution में, तो ये लाइट को स्कैटर नहीं कर पाता। एक मिनट मैं कलर चेंज करता हूँ। तो ये जो लाइट को स्कैटर नहीं करता है, ये लाइट को स्कैटर नहीं करता है। लेकिन वहीं आप देखोगे कोलोइडल के केस में, किसके केस में, कोलोइडल और suspension के केस में उस वो लाइट को क्या करता है, फैला देता है। क्यों? क्योंकि इन दोनों में साइज ऑफ पार्टिकल्स जो हैं वो बड़े हैं और सस-, और solution में क्या है, छोटा है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग प्रॉपर्टीज अब देख रहे हैं solution का। तो solution जो होता है वो क्या होता है, homogeneous_mixture। एक तरह का क्या है ये, homogeneous_mixture है। और इसके पार्टिकल्स को हम लोग नेक्ड आई से नहीं देख सकते हैं, मतलब कि ऐसे बिना माइक्रोस्कोप ये सब के हम देख नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसका जो पार्टिकल होता है वो डायमीटर, उसका जो डायमीटर होता है, उसका जो डायमीटर होता है उसका साइज जो होता है वो 1 नैनोमीटर से छोटा होता है। 1 नैनोमीटर का मतलब है ten to the power minus nine metre, इससे क्या होता है, छोटा। तो आप यहाँ पे नोट्स ले सकते हो इसका, इसको क्लीन कर दिया हूँ। उसके बाद है प्रॉपर्टीज ऑफ solution में थर्ड पॉइंट है कि path of light is not visible through the solution, जैसे कि टिंडल इफेक्ट मैंने जो बताया था। The particles of a solution do not scatter light, scatter light नहीं करते हैं them as they are extremely small. तो यहाँ पर रीजन भी आपको मिल गया क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि वहाँ उनका जो साइज होता है वो क्या होता है, बहुत छोटा। We can not separate the particles of solution through the methods of filtration. तो फिल्ट्रेशन से इसको हम लोग बेसिकली अलग नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि फिल्ट्रेशन से जब फिल्टर पेपर यूज़ करते हैं तो इसका पार्टिकल का साइज इतना छोटा होता है कि फिल्टर पेपर से क्या कर जाता है, पास कर जाता है।
अब हम लोग suspension के बारे में देखेंगे। तो suspension is the heterogeneous mixture of two or more substances. Heterogeneous mixture है, क्या है? Heterogeneous mixture. Particles are suspended throughout in bulk and can be seen by naked eye. इसको हम लोग बेसिकली आँख से देख सकते हैं क्योंकि ये 100 नैनोमीटर से इसका पार्टिकल जो होता है वो क्या होता है, बड़ा। 100 नैनोमीटर का मतलब है ten to the power minus seven metre, तो इससे क्या होता है, बड़ा। और टिंडल इफेक्ट ये शो करता है। टिंडल इफेक्ट का मतलब कि स्कैटर कर देगा, लाइट को क्या कर देगा, स्कैटर। हम लोग प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखते हैं इसका। तो प्रॉपर्टीज़ क्या है, तो सबसे पहला जो प्रॉपर्टी है वो ये है कि suspension एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। दूसरा, नेक्ड आई से इसको हम लोग देख सकते हैं। तीसरा है कि टिंडल इफेक्ट शो करता है, मतलब कि पाथ ऑफ लाइट जो है वो विजिबल है। और ये जो होता है वो क्या होता है, अनस्टेबल होता है। जो suspension होता है वो अनस्टेबल मिक्सचर होता है। इसका मतलब क्या है कि आप इसको छोड़ दोगे ना अनडिस्टर्ब्ड, बिना ही इसको, मतलब कि अगर इसको डिस्टर्ब आप नहीं करोगे यानी कि, तो ये सेडिमेंट कर जाएगा। क्या कर जाएगा, सेडिमेंट कर जाएगा। और इसको हम लोग सेपरेट कर सकते हैं किसके मदद से, फिल्टर पेपर की मदद से। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे colloidal solution के बारे में। तो colloidal solution जो होता है वो यूनिफॉर्म solution होता है। जो आपका solution था वो भी यूनिफॉर्म था, नॉन यूनिफॉर्म था आपका suspension, और ये जो कोलोइडल है ये भी क्या है, यूनिफॉर्म है। The particles are relatively very small that the solution appears as a homogeneous but it is not. ये आपको देखने में लगेगा कि होमोजीनियस है, लेकिन एक्चुअल में ये होमोजीनियस नहीं होता है। तो कोलोइड, colloids जो हैं वो homogeneous_mixture है। इनके पार्टिकल्स को नेक्ड आई से हम लोग नहीं देख सकते हैं क्योंकि ये 1 से 100 नैनोमीटर के बीच में होते हैं, जो कि बेसिकली रेंज जो है वो ten to power minus nine से ten to the power minus seven metre है। तो ये बहुत स्मॉल है, इसीलिए हम इसको देख नहीं सकते। उसके बाद ये टिंडल इफेक्ट को क्या करता है, शो करता है, बेसिकली स्कैटर करता है बीम ऑफ लाइट को। और ये स्टेबल होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि solution भी स्टेबल है और colloids भी क्या हैं, स्टेबल हैं। लेकिन इसके और इनके जो पार्टिकल्स होते हैं वो जब इसको अनइंटरप्टेड आप छोड़ दोगे तो ये सेटल डाउन नहीं करेंगे। वी कैन नॉट सेपरेट, इसको भी हम लोग फिल्ट्रेशन से अलग नहीं कर सकते हैं। इसको हम लोग अलग करते हैं एक मेथड से जिसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन, जिसके बारे में आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताया जाएगा। और बेसिकली पार्टिकल्स ऑफ कोलॉइड को हम लोग किससे सेपरेट करते हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन से।
तो यहाँ पे अब दो क्वेश्चन है हमारे पास कि होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस मिक्सचर में क्या डिफरेंस है और Solution, Suspension और colloidal solution में क्या डिफरेंस है। तो ये आपको मैंने पिछले क्ला-, पिछले लेक्चर में इसका डेफिनेशन दिया था, आप वहाँ से लिख सकते हो। और जो मैंने एग्जाम्पल्स दिए होमोजीनियस हेट्रोजीनियस के एग्जाम्पल्स दिए, Solution, Suspension और colloidal solution, उसके बेसिस पे आप इसको लिख सकते हो। और जहाँ तक बात रहा Solution, Suspension और colloids के बारे में, तो यहाँ पे मैंने बेसिकली दे दिया है अपीयरेंस के टर्म्स में, पार्टिकल साइज के टर्म्स में, उसके बाद टिंडल इफेक्ट के टर्म्स में और इफेक्ट ऑफ सेडिमेंटेशन यानी कि स्टेबिलिटी के बेसिस पे इसको मैंने क्ला-, क्लासीफाई कर दिया है। तो हमारे साथ बने रहिए, हमारे वीडियोस को प्लीज़ ला-, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और नेक्स्ट जो वीडियो हम लोग देखेंगे वो किसके ऊपर देखेंगे, सेपरेशन के ऊपर, मेथड्स ऑफ सेपरेशन, जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स जिससे हम लोग homogeneous heterogeneous mixture को क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। तो thank you for this, for your time, and please keep growing, ask questions, they, they are very important if you want to grow in science and want to actually understand it in a logical way.